वाट इस इंडस्ट्रियल चाउन अथात उद्योगिक नगर क्या है जैसे जैसे किसी शहर में उद्योग धंधों का विकाश होता है उसे उद्योगिक शहर कहते हैं जिंकन ने उन्हें कोक चाउन के नाम से पुकारा उन्होंने कहा कि गाउं से जनसंखियां शहर की और आती है और वो उद्योग धंधों से जुड़िया दी है एक और रोजगार मिलता है तो दूसरी और उन्हें आवाश की शमश्या होती है जिस कारण से उहाँ पर शलम गंधी वस्तियों का विकाश होता है दूसरी विशेश्ता यह है कि वहाँ पर वर्ग शंगर शोता है अथार्थ एक और उद्योग धंधों के मालिक और दूसरी और शर्मिक दोनों में शंगर शोता है चुकि पुझी पति वर्ग चाहते हैं कि अधिकतर मुनाफा उनके पास हो लेकिन शर्मिक वर्ग कार्ज करते हैं और एक शमय ऐसा आता है शंगर शोता है क्रांतियां होती है और इस तरह से वर्ग शंगर शोता है तीसरी विशेशता यह है कि शर्मिक जिस कारखाना में कार्ज करते हैं वो दक्ष हो जाते हैं और प्रतेक शर्मिकों का अलग-अलग कार्ज होता है और इस तरह से उन्हें विशेशी करन की और जाते हैं इसे ही उद्योगिक नगर कहा जाता है क्योंकि दिनों दिन आज उद्योगिक नगरों की शंख्या बढ़ रही है यही उद्योगिक नगर कहलाता है आवश्यक्ता इस बात की है कि शर्मिकों को दिहान में रखते हुए आवाज की शंख्या बढ़ाया जा और शर्मिकों का भविश के बारे में सोचा जाएं तभी किसी देश का विकाश हो शकता है धन्यवाद अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस व्यूज को लाइक करें शब्सक्राइब करें और शेयर करें धन्यवाद